नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका VSM dairy farm blog में। डेयरी प्रशिक्षण कार्यक्रम सीरीज़ की आज की कड़ी में हम बात करेंगे दूध एवं दूध उत्पादों की मार्केटिंग के बारे में। जैसा कि दोस्तों आप सभी को ज्ञात है, दूध को पैदा करने में कड़ी मेहनत और बहुत अधिक लागत की आवश्यकता होती है। आज के समय में जब अनाज, चारे आदि के भाव आसमान छू रहे हैं तो हमें आवश्यकता है कि हम अपने दूध की मार्केटिंग स्वयं या एक समूह बनाकर करें। दोस्तों, डेयरी सदियों से भारत में आय का एक बड़ा स्रोत रहा है और भारत में डेयरी बाज़ार न केवल सबसे बड़ा है, बल्कि दुनिया में सबसे तेज़ी से बढ़ने वाला भी है। इसके अलावा दूध और दूध उत्पादों की खपत के मामले में और साथ ही साथ उत्पादन के मामले में भारत नंबर एक रैंक पर है। दूध हमारी जीवन शैली का एक हिस्सा है और यह दूध के कारोबार को भारत में सबसे आकर्षक व्यवसायों में से एक के रूप में खड़ा करता है। लेकिन आप किस पैमाने पर दूध का वितरण शुरू कर सकते हैं और दूध आपूर्ति आपको कितना लाभ दिला सकती है, यह वास्तव में एक बहुत ही आकर्षक सोच है और आपके लिए आय का बड़ा साधन हो सकती है। भारत का डेयरी बाज़ार 2023 में 15,000 बिलियन तक पहुँच गया है और आने वाले वर्षों में यह संख्या बढ़ने की उम्मीद है। दोस्तों, एक संपूर्ण दूध वितरण बनाने के लिए कुछ पॉइंट्स का पालन कर सकते हैं। सबसे पहले हमें योजनाएँ बनानी है। जिस दूध को बेचने की योजना बनाई जा रही है, उसके लिए एक विस्तृत प्लान की तैयारी की जानी आवश्यक है। विचार करें कि आप अपना दूध बेचने के लिए शॉप स्थापित कर रहे हैं या वेबसाइट, फ़ोन के माध्यम से ग्राहकों के ऑर्डर स्वीकार करेंगे। यदि एक आउटलेट की योजना बनाई जा रही है तो विचार करें किस स्थान पर स्थापित होने वाला है। यदि ऑनलाइन या ऑन कॉल सेवा जोड़ी जाती है तो सेवा द्वारा डेयरी के अन्य कौन से क्षेत्र कवर किए जाएँगे।
दूध उत्पादन में साथ में दूध के व्यापारीकरण में सफलता प्राप्त करने के लिए यह निर्णय लेना आवश्यक है। अपने दूध के उत्पादन के लिए एक बेहतरीन डिलीवरी सिस्टम खोजें। भारत में दूध के उपभोक्ता सुबह और शाम को दूध लेना पसंद करते हैं। यही कारण है कि इस शेड्यूल पर हर मौसम में, हर स्थिति में उपलब्ध रहना आवश्यक है और यह सुनिश्चित करना महत्वपूर्ण है कि आप डिलीवरी शीघ्र समय पर कर पाएँ। इस प्रकार सही वितरण पद्धति का चयन करना जो आपको दूध उत्पादों को उचित समय पर सही स्थान पर अपने ग्राहकों तक पहुँचने में सक्षम बनाएगा, आपको इस पर विचार करना चाहिए। अगर आप समय पर ग्राहकों को दूध और दूध उत्पादन नहीं पहुँचा पाते तो यह मार्केट को प्रभावित कर सकता है। प्रौद्योगिकी और ई कॉमर्स का उपयोग लगातार हर क्षेत्र में बढ़ रहा है और दूध का क्षेत्र भी इससे अछूता नहीं है। आज इंटरनेट पर सब कुछ टेक्नोलॉजी की वजह से संभव हो पाया है, इसलिए यह सुनिश्चित करना महत्वपूर्ण है कि इस आधुनिक युग में सफल डेयरी फार्मर के रूप में आप ग्राहकों से ऑडियो ऑर्डर स्वीकार करने के लिए तकनीकों को भी अपना रहे हैं। आपको पता होना चाहिए कि इन तकनीकों को कैसे स्थापित और उपयोग करना है। इसके लिए आप खुद को या अपने परिवार के किसी सदस्य या अपने स्टाफ के किसी सदस्य को प्रशिक्षित कर सकते हैं। दूध और दूध की मार्केटिंग के लिए आपको यह सुनिश्चित करना होगा कि डेयरी उत्पादों के खरीदार कौन हैं। विभिन्न प्रकार के डेयरी उत्पादों को आप आय समूहों, भौगोलिक स्थानों, पारिवारिक, संयुक्त या एकल, इन सभी बातों का अध्ययन महत्वपूर्ण है जो उनके सबसे उपयुक्त खरीदार होंगे। इसके अलावा dairyfarm और गायों, भैंसों के बारे में प्रासंगिक ज्ञान आपको खपत पैटर्न और बाज़ार की मांग का विश्लेषण करने के लिए प्रेरित करेगा। गाय के दूध की तुलना में भैंस के दूध में वसा की मात्रा अधिक होती है। पूरे भारत में कई घरों में दूध से मलाई निकाली जाती है, फिर इस मलाई से घर पर ही घी बनाया जाता है। यह लागत प्रभावी है और इसमें घर का घी बना होने का अतिरिक्त लाभ है।
कुछ परिवार कम वसा वाले दूध की अधिक खरीदने की संभावना होती है, वे उच्च गुणवत्ता वाले गाय के दूध का खर्च उठा सकते हैं। इसके अतिरिक्त भारत में दस वर्ष से कम उम्र के बच्चों को देसी गाय के दूध के लिए अधिक मांग देखी गई है, क्योंकि इसका सेवन करना आसान है। इसलिए अपने दूध वितरण में इन कारकों पर भी विचार करना सुनिश्चित करें। उपभोक्ता आधार बनाएँ। आपको अपने प्राथमिक उपभोक्ताओं या व्यवसाय के रूप में किन ग्राहकों पर सबसे अधिक ध्यान केंद्रित करने की आवश्यकता है, यह आपको उन ग्राहकों की सूची बनाने में सक्षम बनाएगा और आपकी डेयरी से विशेष आइटम खरीदने की संभावना रखेगा। इसलिए यह आवश्यक है कि आपको अपने व्यवसाय में पेश की जाने वाली वस्तुओं को संग्रहित और सूचीबद्ध करना होगा। व्यापार मनी मैनेजमेंट, यह भी वह आधार है जो सेवा शुरू करने और आवश्यक वस्तुओं या सामानों को प्राप्त करने के लिए सभी आवश्यक उपकरण खरीद कर एक उद्यम स्थापित करने में आपकी सहायता करेगा। यह जानना आवश्यक है कि व्यवसाय से कितना लाभ संभव है। साथ ही आपको पता होना चाहिए कि विकास की संभावनाएँ क्या-क्या हैं। जब आप अपनी वित्तीय योजना बना रहे हैं तो इन सब पहलुओं को भी ध्यान में रखें। इसके साथ ही मवेशी खरीदना और दूध का व्यवसाय शुरू करना निसंदेह एक ज़बरदस्त वास्तविक अवसर है। यह आपके लिए बेहतर आय का स्रोत हो सकता है यदि आप इन सभी शर्तों का पालन करते हैं। साथ ही साथ जैसे जैसे मवेशियों की संख्या में वृद्धि होती जाएगी, दूध का उत्पादन बढ़ेगा। यह पूरी प्रक्रिया पुनर्निवेश और विस्तार का मामला है, जिसे महत्वपूर्ण लाभ प्राप्त करने के लिए लगातार होने की आवश्यकता है। जैसे जैसे आपके फार्म में आप ब्रीडिंग करते जाएँगे, नए नए बच्चे आते जाएँगे, फार्म के विस्तार की संभावनाएँ लगातार बनी रहेंगी। एक सीमा के बाद में आप पशुओं को बेचकर और दूध उत्पादन बेच करके लाभ कमा सकते हैं। साथ ही पूरे भारत में दूध वितरण के कई अवसर हैं। आपको दूध बेचने के लिए संघर्ष नहीं करना पड़ेगा। दूध की डिमांड लगातार बढ़ती जा रही है। इसके अलावा आप भारत सरकार के कई सब्सिडी का फ़ायदा ले सकते हैं। विभिन्न प्रकार की प्रोसेसिंग यूनिट्स के लिए भारत सरकार अलग अलग तरह की सब्सिडी प्रोवाइड करती है और आपका दूध का वितरण करने में ये सब चीज़ें सहायक हो सकती हैं।
अपने व्यवसाय को आदर्श रूप से संभालने के लिए चीज़ों को ऑनलाइन रखना भी बेहतर है। डेयरी दूध वितरण प्रक्रिया बहुत ही सरल है। एक बार जब आप गायों से दूध निकालते हैं, दूध को चिलिंग, कूलिंग स्टोरेज टैंक में स्टोर करते हैं और उचित रूप से संग्रहित किया जाने वाला दूध प्रसंस्करण सुविधाओं तक ले जाने के लिए अलग अलग माध्यमों का उपयोग किया जा सकता है। इसके साथ ही आप दूध की दुकान खोल सकते हैं। दूध डेयरी की दुकान किस जगह पर हो, यह भी एक आवश्यक पॉइंट होगा। दूध की दुकान खोलने के लिए अगर आप जगह किराए पर लेते हैं या आपका खुद का स्थान है, उसके बाद डेढ़ से छः लाख तक खर्च के बाद आपकी दुकान शुरू हो जाएगी। ये प्रारंभिक निवेश होगा। इसके बाद आवश्यक अनुसार संसाधनों को जुटाया जा सकता है और अपने उत्पादों को बेचने के लिए अपने व्यवसाय को बढ़ाया जा सकता है। उम्मीद है आपको वीडियो में बताई गई बातों से संज्ञान लेंगे, इन बातों को अच्छे से समझेंगे। अगर आपको बातें समझ में नहीं आती तो आप वीडियो को दोबारा देख सकते हैं और अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। आपको किस विषय में जानकारी चाहिए ये हमें कमेंट के माध्यम से बताएँ। वीडियो पसंद आई है कि नहीं आई ये भी हमें वीडियो के माध्यम से बताएँ। दोस्तों, वीडियो को यहीं विराम देते हैं। मिलेंगे डेयरी प्रशिक्षण कार्यक्रम की अगली कड़ी में और जानेंगे डेयरी के लिए किस नस्ल का चयन करें। इसी के साथ वीडियो को समाप्त करते हैं। नमस्कार।